Hello and welcome back guys. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर ये है हमारा Kali Linux 2024.2 जो कि अभी का रिसेंट अपडेटेड वर्जन है हमारे Kali Linux का। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसको अपडेट कर रहा हूँ। तो आज हम इसी के बारे में डिटेल में जानने वाले हैं कि आखिर इस अपडेट्स के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें मिलने वाले हैं। सो गाइस, मैं हूँ Anil Yadav and you are watching Cyber Guard powered by Netroots. तो अभी बिना टाइम वेस्ट किए इसको हम स्टार्ट करते हैं और फिर जानते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या नए फीचर्स मिलने वाले हैं। सो गाइस, अभी स्क्रीन पर आप अपडेटेड Kali Linux 2024.2 देख सकते हैं और इसके अंदर जो पहला फीचर है वो है इसका टी सिक्सटी फोर ट्रांजिशन, जो कि इसका जो परफॉर्मेंस है वो बहुत एक्सट्रीम लेवल तक ले जाता है। और इसके अंदर जीनोम 46 भी एडेड है, जो कि इनके जो ग्राफिक्स है और जो प्रोसेसिंग है उसको भी एक्सट्रीम लेवल तक ले जाता है। और इसके साथ साथ इसके अंदर 18 न्यू Tools अपडेट हुए हैं, जिसके बारे में अब हम यहाँ पर जानने वाले हैं। तो Tools के बारे में जाने उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इसको अपडेट करना है या फिर अपग्रेड करना है तो इसके लिए आप एक कमांड यूज कर सकते हैं जो कि है sudo apt update nn apt full upgrade. Full के बीच में आपको हाइफन यूज करना है, उसके बाद इसको इंटर कर देना है, जिसके बाद क्या होगा कि जितने भी इसके न्यू अपडेट्स हैं वो सब अपग्रेड हो जाएंगे और सब कुछ अपडेटेड हो जाएगा। मतलब आपका जो पुराना Kali Linux होगा वो भी अपडेट होकर Kali Linux 2024.2 हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो पहला टूल है वो है ऑटो रिकॉन, जो कि इन्फॉर्मेशन गैदरिंग या फिर मान लो कि रिकॉनेसेंस में यूज होता है। और इसके जो डिपेंडेंसीज हैं उनके अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको इतने सारे Tools मिल जाएंगे, जैसे कि curl, DNS recon, ffop, NBT scan, उसके बाद डर्ब मतलब जो डायरेक्टरी बस्टर है, enum for Linux, GoBuster, Nikto, OS scanner, Nmap, SNM, SNMP, WhatWeb, SSL scan, dir search, उसके बाद पाइथन 3। तो ये सारी चीजें कंबाइन होकर के इसको क्रिएट किया गया है, जिससे कि अगर आप इसको यूज करते हैं तो बहुत सारे Tools का एक कंबाइंड फॉर्म आपको मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको कहीं और पर जाना नहीं पड़ेगा इन्फॉर्मेशन गैदरिंग करने के लिए। ये एक टूल ही काफी होगा आपको उतने इन्फॉर्मेशन लाने के लिए जितने आपको चाहिए होंगे। और इसको इंस्टॉल करना भी बहुत ईजी है। आपको क्या करना है, सिंपली ये कमांड रन करना है जो कि sudo apt install auto recon। और इसका जो इंस्टॉलेशन साइज है वो है सिर्फ 1.23 MB का, मतलब बहुत ही छोटा टूल है, लेकिन इसके जो काम है वो बहुत बड़े हैं। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि है क्वेर्सर। और ये पाइथन बेस्ड टूल है और इसका जो यूज है वो है ऑथेंटिकेशन वल्नरेबिलिटी टेस्टिंग। तो इसका यूज करके आप विंडोज सर्वर के अंदर जो वल्नरेबिलिटीज हैं उनको स्कैन कर सकते हैं। और ये भी बहुत ही स्मॉल साइज टूल है, इसका जो साइज है वो है सिर्फ 240 KB और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install quasar। तो इसको आप सिंपली यही कमांड यूज करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि है डीपी लोड। तो डीपी लोड जो है वो है एक तरह का डीपी एपीआई टेस्टिंग टूल जो कि पाइथन बेस्ड है और इसको इंस्टॉल करना भी बहुत ईजी है। इसको इंस्टॉल करने के लिए आपको simply sudo apt install python three hyphen dpload command को यूज करना है, जिससे कि ये सिंपली आपके Kali Linux के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। और इसका साइज भी बहुत कम है, सिर्फ 276 KB का है। तो ये आपके लिए बहुत ही ईजी कर देता है डिबगिंग के लिए, जिससे कि आप API के certificates, credentials, master keys, vaults, backup key, ये सारी चीजें आप वहां से निकाल सकते हैं। और अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर है जो कि है गेट एक्सप्लॉइट। तो बेसिकली ये टूल एक तरह से कमांड लाइन बेस्ड टूल है और इसका यूज करके आप एक्सप्लॉइट्स को डाउनलोड और सर्च कर सकते हैं और इसकी मदद से आप वल्नरेबिलिटी असेसमेंट भी कर सकते हैं। और इसका जो साइज है वो बहुत ही छोटा है, मतलब I think सबसे छोटा है 34 KB का। और इसका जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो है sudo apt install get exploit। तो इसका भी आप यूज कर सकते हैं। ये भी एक तरह से आपको बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड करता है। आपको क्या करना है, सिंपली इंस्टॉल करने के बाद गेट एक्सप्लॉइट हाइफन एच करना है, जिससे कि इसके जितने भी फीचर्स हैं आपको शो हो जाएगा। तो अभी हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के बारे में जो कि है गो विटनेस। तो बेसिकली ये टूल गो लैंग्वेज में बनाया गया है और इसका जो काम होता है वो है स्क्रीनशॉट जनरेट करने में। जैसे आप कहीं पर बग बाउंटी करते हैं, वहां पर आपको कुछ ऐसे बग्स मिल जाते हैं, तो उसको अगर आपको रिपोर्ट करना है तो वहां पर आपको ये स्क्रीनशॉट जनरेट करने में मदद करता है। और इसके अंदर बहुत सारे फीचर्स हैं और इसका जो इंस्टॉलेशन साइज है वो थोड़ा सा बड़ा है, 27.05 MB का है। और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install go witness। और इसके अंदर आप सिंपली इसको इंस्टॉल करने के बाद गो विटनेस हाइफन एच कर सकते हैं, जिससे कि इसके जितने भी फीचर्स हैं वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। इसके अंदर आप नेसस, Nmap और स्कैन जैसे बहुत सारे वेबसाइट को कंबाइंड फॉर्म में देख रहे होंगे, जो कि आपको और भी फीचर्स प्रोवाइड कर सकते हैं। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि है हॉस्ट। तो हॉस्ट बेसिकली एक तरह का रेडियो स्कैनिंग टूल है और इससे आप वायरलेस नेटवर्क स्कैनिंग कर सकते हैं। इसके अंदर आपको बहुत सारे ऐसे फीचर्स मिलते हैं जिससे कि आप रेडियो स्कैनिंग कर सकते हैं। और इसका जो इंस्टॉलेशन साइज है वो है 150 KB और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install host। तो अभी हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के बारे में जो कि है लिगोलो हाइफन एन जी। और ये टूल यूज होता है टनल्स को क्रिएट करने में। जब आप पेन टेस्टिंग कर रहे होते हैं तो टीसीपी और टीएलएस के अंदर आपको कनेक्शन प्रोवाइड करता है। और इसका जो इंस्टॉलेशन साइज है वो है 16.64 MB का और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install ligolo hyphen ng। और इसके बारे में और चीजें भी जानने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली लिगोलो हाइफन एजेंट उसके बाद हाइफन हेल्प को टाइप करना है, जिससे कि इसके जितने भी फीचर्स है आपको शो हो जाएंगे। सो गाइज अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट अपडेटेड टूल के बारे में जो कि है MITM 6। सो बेसिकली ये एक तरह का टूल है जो कि man in the middle attack perform करने में यूज होता है। और पहले तो हम ईटरकैप को यूज करते थे, लेकिन हमारे पास अभी MITM 6 भी आ चुका है जिसका यूज करके आप MITM perform कर सकते हैं। और इसका जो इंस्टॉलेशन साइज है वो है 40 KB का और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install MITM 6। और इसके बारे में और चीजें जानने के लिए आपको क्या करना है, MITM 6 हाइफन एच को टाइप करना है, जिससे कि आपको इसके बारे में सारी चीजें प्रोवाइड कर दी जाएगी। लेकिन इसके बारे में अगर आपको प्रैक्टिकल वीडियो चाहिए तो इसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं। जिस टूल के ऊपर ज्यादा रिकमेंडेशंस आएंगे उस टूल के ऊपर मैं पहले वीडियो बनाऊंगा। वैसे सारे टूल्स के ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा, लेकिन जिसका रिकमेंडेशन ज्यादा होगा उसके ऊपर पहले बनाऊंगा। तो I hope कि हमें इस पर बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिलने वाला है। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि हमारा नेक्स्ट EXE। तो ये क्या करता है, एक तरह का नेटवर्क सर्विस एक्सप्लोइटेशन टूल है और इसकी मदद से आप लार्ज नेटवर्क्स को एक ही टाइम पर ऑटोमेट एसेसिंग कर सकते हैं। और इसका जो साइज है वो है 3.15 MB का और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install netexe।
E C. और इसके अंदर जो डिपेंडेंसीज है वो सब पाइथन बेस्ड है। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको पहले पाइथन थ्री को इंस्टॉल कर लेना है, उसके बाद ही आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। वैसे पाइथन थ्री आपको डिफॉल्ट इंस्टॉल मिलेगा Kali Linux 2024.2 के अंदर, तो इसके लिए भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के बारे में, जो कि हमारा पी एस पाई। तो बेसिकली ये टूल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्या करता है कि मॉनिटर करता है कि आपके लिनक्स के अंदर कुछ ऐसे अनऑथराइज्ड एक्टिविटी तो नहीं हो रही है जिससे कि आपके लिनक्स को हार्म हो सके। और ये टूल जो भी काम करता है वो बिना रूट परमिशन के करता है, जिससे कि क्या होता है कि आपका जो ओएस है वो भी इफेक्टिवली यूज होता है और यहाँ पर आपको कोई भी लैगिंग फेस करनी नहीं पड़ती है। और इसका साइज भी आप देख सकते हैं सिर्फ 9.21 एमबी का है और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install pspy। और अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर, जो कि हमारा पाई इंस्टॉलर। तो बेसिकली ये टूल क्या करता है कि जितने भी पाइथन के प्रोग्राम्स है उन सबको एक जगह पर कंबाइन करके एग्जीक्यूटेबल बना देता है, जिससे कि क्या होता है कि जो प्रोग्राम्स इंस्टॉल कर रहे होते हैं हम पाइथन के अंदर, वो सारे प्रोग्राम्स एक तरह से पोर्टेबल हो जाते हैं। और इसको आप Windows, Linux, Mac OS, Solaris और ए आई एक्स के अंदर यूज कर सकते हैं। और इसका जो इंस्टॉलेशन साइज है वो है 4.98 एमबी का और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install python three hyphen py installer। और इसके बारे में और चीजें भी जानने के लिए आप क्या कर सकते हैं, सिंपली आप यहाँ पर कमांड देख सकते हैं P Y I hyphen archive, उसके बाद अंडरस्कोर व्यूअर और उसके बाद स्पेस देकर हाइफन एच कर देना है, जिसके बाद आपको इसके बारे में सारी चीजें प्रोवाइड कर दी जाएगी। वैसे यहाँ पर जो मैंने आपको अभी बताया वो है पाई आर्चिव का, लेकिन यहाँ पर इसके अंदर भी आपको बहुत सारे ऐसे टूल्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि पाई बिन डिपेंड, उसके बाद फिर यहाँ पर आ जाते हैं हमारे पास पाई ग्रैब वर्जन और उसके बाद पाई मैक स्पेक और उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं पाई सेट वर्जन और फिर पाई इंस्टॉलर। तो पाई इंस्टॉलर के बारे में अगर आपको जानना है तो आप क्या कर सकते हैं, simply py installer hyphen H type कर सकते हैं, जिससे कि आपको इसके बारे में सारी इन्फो मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर, जो कि इसी से सिमिलर टूल है और इसका नाम है पाई इंस्ट्रक्टर। ये क्या करता है कि हमने जो पाई इंस्टॉलर से ग्रैब कर रखा है जितने भी एग्जीक्यूटिबल फाइल्स, उनके अंदर से जो स्क्रिप्ट है उसको एक्सट्रैक्ट करता है और उसका आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। मतलब आप उसके अंदर के जो भी कंटेंट्स हैं उसका यूज कर सकते हैं इस टूल की मदद से। और इसका जो साइज है वो है 28 KB का और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install py instructor। तो अब हम मूव करते हैं अपने एक और खतरनाक टूल के ऊपर, जो कि अभी अपडेटेड वर्जन में आया है, जिसका नाम है शार्प शूटर। और जैसे इसका नाम है वैसे ही इसका काम भी है। जैसे पहले हम Metasploit यूज करते थे पेलोड जनरेट करने के लिए, तो यहाँ पर अभी हमारे पास एक और टूल आ चुका है शार्प शूटर। इससे आप पेलोड क्रिएट कर सकते हैं और आपको पता ही होगा कि आप पेलोड की मदद से क्या क्या चीजें कर सकते हैं। इसका साइज बहुत ही स्मॉल है compare to Metasploit. Metasploit का साइज बहुत ज्यादा है। इसका जो साइज है वो है 538 KB का और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install sharpshooter। और इसके बारे में जानने के लिए आप सिंपली इसके पीछे हाइफन एच यूज करके इंटर करते ही आपके पास सारी चीजें आ जाएंगी। तो इससे आप अपने हिसाब से पेलोड्स को जनरेट कर सकते हैं और उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो अभी हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट टूल का, जो कि इसी से सिमिलर है, मतलब वो भी पेलोड जनरेट करने में यूज होता है और इसका नाम है सिकल टूल। और इसकी मदद से आप पेलोड डेवलपमेंट कर सकते हैं और अपने हिसाब से सेल कोड के अंदर इसको क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन ये टूल अभी नया है, तो इसके जो अपडेटेड वर्जन आएंगे उसमें और भी फीचर्स होने वाले हैं। और इसका जो साइज है वो 86 KB का है और इसका जो कमांड है वो है sudo apt install sickle hyphen tool और इसके जो डिपेंडेंसीज हैं वो है पाइथन 3 और पाइथन 3 कैपस्टोन। तो अगर आपको इसको इंस्टॉल करना है तो आपको पहले पाइथन 3 इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि हमारा नॉट. तो नॉट बेसिकली एक तरह से एनआईडीज है, जिसका मतलब होता है नेटवर्क इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम और इसकी मदद से आप रियल टाइम ट्रैफिक एनालिसिस कर सकते हैं और साथ ही साथ पैकेट लॉगिंग को भी चेक कर सकते हैं। और इसका जो साइज है वो है 9.23 MB का और इसकी जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install snort। और इसके अंदर आपको और भी पैकेजेस और बाइनरीज मिलते हैं, जैसे कि एपिड डिटेक्टर और फिर not to लुआ और you to boat और you to स्पूफो और ऐसे बहुत सारे नॉट कॉमन लाइब्रेरीज भी आपको देखने को मिल जाएगी, जिसका कि आप इजिली यूज कर सकते हैं। और इसके ऊपर भी मैं आपके लिए वीडियो क्रिएट कर दूंगा जिससे कि आपको और भी आसानी हो जाएगी इन सारे टूल्स को यूज करना। तो अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के बारे में जो कि है एक्सप्लॉइट स्कैन। तो बेसिकली ये टूल यूज होता है सीवीई मतलब common vulnerabilities and exposure find करने में, जो कि पहले हम गूगल डॉकिंग की मदद से करते थे। मतलब आपको क्या करना होता है कि कुछ ऐसे कैरेक्टर्स को यूज करके वल्नरेबिलिटीज को फाइंड करना होता है जो कि पास्ट में निकाली जा चुकी हैं। लेकिन यहाँ पर आपके पास एक टूल आ चुका है अभी, जिसका यूज करके आप सिंपली अपने कमांड लाइन के ऊपर ही जितने भी वल्नरेबिलिटीज निकल चुकी हैं मतलब पास्ट के अंदर, उन सारी चीजों के बारे में इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। और इसका जो साइज है वो बहुत ही स्मॉल है, 93 KB का। तो मतलब अभी आपको गूगल डॉकिंग तो आनी चाहिए, लेकिन एक्सप्लॉइट स्कैन अभी इस चीज को और भी ईजी कर चुका है, जिससे कि आपको बहुत ज्यादा रिसर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install exploit scan और ये भी पाइथन 3 के ऊपर बेस्ड है। तो आपको इसको इंस्टॉल करने से पहले पाइथन 3 को इंस्टॉल करना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, simply exploit scan hyphen H type करके इसके बारे में सारी चीजें जान सकते हैं। तो अभी हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि है वोपोनो। वोपोनो एक तरह का ऐसा टूल है जो कि आपको प्राइवेसी और सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। ये क्या करता है कि आप जो भी एप्लीकेशन रन करते हैं उसके ऊपर एक तरह का वीपीएन टनल यूज कर देता है, जो कि एक तरह का temporary network name space provide करता है, जिससे कि क्या होता है कि आपकी जो प्राइवेसी होती है वो बहुत ही एनोनिमस हो जाती है और सिक्योर हो जाती है। और इसका जो इंस्टॉलेशन साइज है वो है 10.16 MB का और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install vopono और इसको भी यूज करना बहुत ईजी है। अगर आपको इसको यूज करना है, आपको क्या करना है, सिंपली वोपोनो टाइप करना है। उसके बाद ऑप्शंस में आते हैं आपके पास, ऑप्शंस को आपको यहाँ पर यूज करना है और फिर यहाँ पर आपको अपना कमांड यूज करना है, मतलब जो भी आप एप्लीकेशन यूज करना चाहते हैं वहां पर ऐड कर सकते हैं। तो अब हम मूव करते हैं अपने लास्ट टूल के ऊपर जो कि है हमारा 18 नंबर टूल। और ये टूल यूज होता है इन्फॉर्मेशन गैदरिंग में, जहां पर आपको फाइंड करना होता है मशीन्स के एपीआईज के बारे में। जैसे कि हम पहले वेबैक यूआरएल का यूज करते थे किसी भी वेबसाइट के बारे में पता लगाने के लिए कि उस वेबसाइट के अंदर कौन सी टेक्नोलॉजी यूज हो रखी है उसको क्रिएट करने में। लेकिन अभी हमारे पास एक और टूल आ चुका है वेबैक पाई, और अब हम इसका यूज लेकर यहाँ पर वेबैक मशीन एपीआईज को फाइंड कर सकते हैं। और इसका जो साइज है वो है 97 KB का और इसका जो इंस्टॉलेशन कमांड है वो है sudo apt install wayback py। और ये टूल भी पाइथन थ्री बेस्ड है, तो इसको भी इंस्टॉल करने के लिए आपको पहले पाइथन थ्री को इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसके बाद फिर आप इसका यूज करके वेबसाइट टेक्नोलॉजीज को फाइंड कर सकते हैं। तो ये थे हमारे 18 टूल्स जो कि अभी अपडेटेड 2024.2 वर्जन में आए हैं। और इसके साथ साथ हमारे पास कर्नल में भी अपडेट आए हैं, यहाँ पर आपको बहुत ही एफिशिएंसी मिलने वाली है। और साथ ही साथ हमारा जो Nmap है वो भी अपडेट हो चुका है। यहाँ पर अगर आपको टीसीपी और SYN सर्च करना है तो इसके लिए आपको रूट परमिशन देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप बिना रूट परमिशन ही यहाँ पर SYN और टीसीपी को सर्च कर सकते हैं Nmap के अंदर। और साथ ही साथ काली नेट हंटर में भी अपडेट आ चुके हैं जो कि अभी एंड्रॉयड 14 में भी सपोर्ट कर रहे हैं। तो अगर आप एंड्रॉयड 14 के अंदर काली नेट हंटर को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो अभी रिसेंट वर्जन का यूज करके आप कर सकते हैं, क्योंकि पहले क्या था कि एंड्रॉयड 14 के अंदर जो हमारा नेट हंटर था वो इंस्टॉल नहीं होता था, लेकिन अभी रिसेंट का जो अपडेट आया है उसमें क्या है कि आप इसका यूज करके नेट हंटर को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे कि आप मोबाइल फ़ोन का यूज करके भी penetration testing सीख सकते हैं। तो आई होप कि आप लोगों को इस वीडियो से पता चल गया होगा कि हमारे पास कौन से नए अपडेट आ चुके हैं Kali Linux के अंदर और काली नेट हंटर के अंदर। एंड जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि जिस टूल के ऊपर ज़्यादा रिकमेंडेशंस आएंगे उस टूल के ऊपर मैं वीडियो लाने वाला हूँ, मतलब सारे टूल्स के ऊपर वीडियो लाऊंगा, लेकिन जिस पर ज़्यादा रिकमेंडेशन आएंगे उस टूल के ऊपर पहले वीडियो लाऊंगा। तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप वहां पर जाकर सिंपली कमेंट कर सकते हैं। एंड मिलते हैं गाइस अब नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy learning.